और आप विधायक विशेश रवी लगतार MCD पर हमलावर बने वे हैं उन्होंने इस बार बेहत गंभीर आरोप लगाई हैं तरसल विशेश रवी का कहना है कि MCD बेचना चाहती है दिल्ली के स्कूलों को बीज़पी और MCD पर उन्होंने जम कर निशाना साधा MCD की संपत्ती बेचने में लगी हुई है दिल्ली बीज़पी ये कहना है विशेश रवी का और कुछ इसी आधर पर आप विधायक लगतार बीज़पी को घेरते आ रही है इस बार उन्होंने कहा कि पैसों के लालच में MCD की संपत्ती बेचने में दिल्ली बीज़पी लगी हुई है आप विधायक विशेश रवी ने कहा भाजपाश शासित MCD स्कूलों की जमीन बेच कर करोड़ा का भश्टाचर करने की तयारी है मेरे पास MCD के टेंडर की कॉपी भी है उनमें चार स्थान पर पार्किंग बनाने की तयारी है MCD ने पहला अजमल खान रोड के लिए 175 करोड का दूसरा न्यू अशोक नगर के लिए 116 करोड का तीसरा शास्त्र पार्क के लिए 1195 करोड का और चौथा उशलेन के लिए 148 करोड का टेंडर निकाला है करोलबाग जैसे प्राइमरी लोकेशन पर पचास गर्ज की जमीन भी करोड की मिलती है लेकिन MCD 4,115 वर्ग मीटर की जमीन को मात्र 175 करोड में बेच रही है उन्हेंने कहां आमादी पाठी MCD के फैस्ट्री का विरोध करती है करोलबाग की जनता और वहां के ज़्यादतर RWS हमारे साथ है करोलबाग की जनता का कहना है कि हमें और अधिक स्कूलों की जरुरत है हम निगम सिविक सेंटर और फाजपा प्रदेश अध्यक्ष के घर पर जाकर इस बारे में प्रदेशन करेंगे विरोध चुताएंगे कि स्कूलों के साथ साथ वहां पर 45 दुकाने हैं जो पिछले 50 साल के वहां बनी वी है जो इमानगारी से वहां पर अपने परिवार का पालन कोशन कर रही है सभी तरह के गवर्मेंट के टेक्स भड़की है कोई किसी तरह का जो है उनका एंड्रोश्मेंट या कोई एक्टिविटी नहीं है उन लोगों को रात्रवात उनकी दुकान सिल्केंटे हटाय जा रहा है वह दुकानदार भी जो है अपनी फर्यार को लेकर जगा जगा घूम रहे हैं और यह प्राग्मा कर रहे हैं 30 से कि उनको ना उटड़ा जाए उनको इस तरह से अचानक जो हैं उनके काम धंदे को खतमने किये जाए और वो भी लोग जो है इस पूरे इतरह से अभी जो पूले हफते के अंदर जैसे ही करुणा के गायलाइन में थोड़ी धील मिलेगी तो करुणबाद की जंता ने यह तैय किया है कि बड़ा अनुलन एक बड़ा प्रटेस्ट जो है इसमें किया जाएगा वो नदर निगम का जो शिविक सेंटर मुख्याले है वो वहां पर भी होगा और भारते इंता पाटी के अज्रक्ष है उनके यहां भी होगा एंचेडी पर लगाता भरष्टा चारुक के आरोप लग रहे हैं ताजा मामला पूसर रोड इस्तित एंचेडी स्कूल का आया जहां एक एंचेडी के स्कूल को की आधी जमीन को एंचेडी भाजबाश पे एक स्कूल को खतम करके वहां पर उस जमीन को बेज कर पारकिंग पुजबाने का बंदा उठाया था और उसमें भारती आंता पार्टी के लोगों ने कहा कि यह तो स्कूल बंद हो चुका है यहां कोई बच्चा नहीं और यहां कोई बच्ची का किसी का नाम नहीं सबको को में शिफ्ट कर दिया है इसलिए हम पारकिंग पुजबा रहे हैं अलाकि यह भी गलत था अब लेकिन आज जो हमने आज मुद्दा उठाया है वो यह है कि पूसा रोड के ऊपर MCD Primary School के नाम से एक स्कूल इंका चल रहा है लगबक 6000 स्कूर मीटर की जगा में स्कूल बना हुआ है इस स्कूल के अंदर से इन्हों ने 35 स्कूर मीटर की जगा स्कूल चलते वे स्कूल की जगा में से निकाल कर वहां भी यह पारकिंग बना रहे है इस मुद्दे को हमने आज उठाया है और यह बड़े शरम की बात है कि बच्चों के लिए स्कूल की नई बिल्डिंग बनाने के बजाए वहां पर कोई लाब पड़ेगा होंग करेंगा को जबनाने के लिए तो आपने यहां प्डेर्ड अप्दीप्ट्रा युजा एधायंूड द्यूज्डाश्टा युजिए लिए अफ्टैट्टिवेजग युण धायून उप्टैश्टै अप्स्तू प्स्तू साविए आलनोड़ अटनाव